हेलो एवरिवन वेल्कम बैक टू माई चैनल रसोई की दुनिया आज हम बनाएंगे पापड़ी चाट तो सबसे पहले हम पापड़ी बनाएंगे उसके लिए लिया हमने एक कप मैदा आधा कप सूजी हमने इसे अच्छी तरह छान लिया है अब हम इसमें थोड़ा सा ओयल वेजटेबल ओयल ले सकते हैं और स्वाद नमक डालेंगे अब हम इसे अच्छी तरह मिलाएंगे चुकि हमने इसमें ऑयल डाला है इसलिए हमें दोनों हाथों से रगड़ के अच्छी तरह मिलाना है ताकि हमारी क्रिस्पी पापड़ी तयार हो सके यह देखिए जब हाथो से डो बनने लगे इस तरह तो समझ जाएए कि आटा हमारा अच्छी तरह नीड होने के लिए तयार है मैंने नॉर्मल पानी लिया है आप चाहें तो लियूक वाम वाटर का इस्तेमाल कर सकते हैं इसको थोड़ा टाइट डो बनाना है मैंने इसमें मोटे रवे का इस्तेमाल किया है मेरे पास वही था आपके पास जो हो वो रवा आप इस्तेमाल करें डो हमारा त्यार हो गया है अब हम इसे 15-20 मिनट के लिए ढग देंगे यह देखिए 15 मिनट हो चुके हैं अब हम इसे वापस नीट करेंगे इसे हमें मल मल के अच्छा डो बना लेना है क्योंकि इस इसलिए हमें थोड़ा इसे मलने की जरूरत है यह देखिए डो हमारा त्यार हो गया है अब हम इसकी दो लोईयां लेंगे और इसकी बड़ी पूड़ी बेलेंगे ताकि हम उसकी पापड़ी काट सकें यह देखिए बड़ी सी पूड़ी बेलेंगे आप कैसी भी पूड़ी सपली कें लिवर मैं और पर एक काठा रारी हम सफे पूरी भी हम छेट करणें Permade सबस्सकें यह कहाते हैं फापड़ apoyo करेंगे फिर हम चाट बनाना श्रूराइए लिए कचिक नफ्रinated कि हम né बेल लिया है और आपके पास कोई भी कटोरी ग्लास या फिर धक्कन हो जो भी पापड़ी के साइज से मिलता जुलता हो आप उससे पापड़ी काट लेंगे सारे पापड़ी को इस तरह निकाल के अलग रख लेंगे कटिंग से बचे वे आटे के भी हमें पापड़ी बेल लेनी है इधर हमने ओयल गरम होने के लिए रख दिया है अब हम इसमें पापड़ी को डालेंगे लो फ्लेम पे क्रिस्पी होने तक फ्राइए करेंगे आज तेज बिल्कुल भी ना हो नई तो पापड़ी हमारी उपर से जल जाएगी और अंदर से कच्छी रह जाएगी अगर आपको मेरी चाट पापड़ी की रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा कॉमेंट करना न भूलिएगा और बेल आइकन तो जरूर दबाईएगा ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले हमारी सारी पापड़ की तयार हो चुकी है आप देख सकते हैं अब हम चाट बनाने के प्रोसेस में आगे चलते हैं आप पापड़ी बनाना स्टार्ट करते हैं प्रेंट्स यह पापड़ी चाट आप जरूर ट्राइग करिएगा यह खाने में वाकई बहुत तेस्टी लगती है यह पापड़ी हो गई हम इसके ओपर बॉयर डालू है छोटे-छोटे पीस में कटे हुए यह बॉयर डालू है प्याज यह हम बारी कटे प्याज डालेंगे यह हमने मुंकली डाली है अच्छे से कुर्पुरे भुने हुए मुंकली है आप चाने तो इसकी जगह वायल चने भी डाल सकते हैं वायड चना या ब्लेक चना कोई भी चना डाल सकते हैं ये हमने दही फैला लिया इसके उपर ये दही में हमने चीनी डाल के फेट लिया है चीनी डाल दिया है इसमें नमक नहीं डाला है प्योंकि बाकी चीजों में नमक पड़ा हुआ है पापड़ी में नमक पड़ी है हमारी चट्नियों में नमक पड़ी है यह हरी चटनी है इसे मैंने घर पे बनाया है यह इमली और गोड की चटनी है इसमें नमक और चीनी दोनों पड़े है इसमें मैंने इमली मिलाया है और गोड है आ लाल मौश ऑदर है बहुत ज्यादा न डाले चतनीक वेबी मिले थोड़े चटनी थोड़े थोडह पड़े हुए है कि सव डालएंगे आप सेव नहीं तो आप को इभी भूजिए डाल देंगे यह मैंने भूजिए डाली है हम लोगों को भूजिए पसंद है आप सेव या भूजिए खुछ भी डाल सकते हैं मुझ जादा सा डाले कि उपसे को एक बार और डाल दें कि आप चाहें तो हरी मिर्ज भी काटके डाल सकते हैं इसके उपर एक बार और दही डाल दें उपर से कुछ आनार के दाने डाल दें यह ऑप्शनल है आप ना चाहें तो ना डालें थोड़ी सी हरी धन्या की पत्ती या फिर पुदीने के पत्ते जो भी आपका दिल करें वो आप डाल दें उपर से थोड़ा सा चाट मसाला छिड़क दें अगर आप चाहें तो छुड़के यह मेरा घर का बना हुआ मसाला है आप चाहें तो बाजार में रेडिमेट चाट मसाले मिलते हैं आप वो डाल दें यह देखिए हमारी चाट पापड़ी तयार है अब हम एक उठा के आपको दिखाते हैं यह देखिए इसे आप भी बनाएं खाएं और खिलाएं बहुत ही इजी है बनाने में यह खटी मीठी चाट पापड़ी बच्चों को जरूर पसंद आएगी बड़ों को भी पसंद आएगी थांक थो बाच्चें